चलिए अब देखते हैं pre service phase, induction phase और इन सर्विस फ़ेज़ के अलावे कुछ अन्य अतिरिक्त अन्य अतिरिक्त अवसर। अध्यापकों की व्यावसायिक उन्नति के लिए कुछ अन्य अवसर भी मौजूद होते, मौजूद हैं। जैसे इसमें पहला हम लेते हैं self development programs. Self development self development programs. इस प्रकार के जो कार्यक्रम हैं वो संस्था के द्वारा आरोपित या सरकार के द्वारा आरोपित नहीं होते हैं, बल्कि एक अध्यापक स्वयं अपने स्तर से, अपनी रुचि के अनुसार वो अपने विकास के लिए, अपने professional development के लिए प्रयास करता है और इसके तहत वह खुद अपने ज्ञान को अपडेट करने का प्रयास करता है। इसके लिए वह डायनेमिक रीडिंग, डायनेमिक रीडिंग का मतलब हम कह सकते हैं कि अतिरिक्त अध्ययन या विस्तार से अध्ययन, ब्राउजिंग ऑनलाइन, ऑनलाइन सर्च करना, ऑनलाइन पढ़ाई करना, नेट सर्फिंग करना, फिर विभिन्न क्षेत्र के विशेषज्ञों से कंसल्ट करना, उनसे संवाद करना, उसके अलावा भ्रमण करना, विभिन्न शैक्षिक संस्थाओं या अच्छी अच्छी जगहों का भ्रमण करना, उसके बाद अध्यापकों, अभिभावकों से और टीनेजर्स से, बच्चों से संवाद करना, उनसे इंटरव्यूज, उनसे साक्षात्कार करना, उनसे बातचीत करना, संवाद करना, साथ ही साथ अपने खुद के स्वयं के बच्चों का निरीक्षण करना इत्यादि कुछ ऐसे माध्यम हैं जिससे अध्यापक अपना सेल्फ डेवलपमेंट कर सकता है। दूसरा है हमारा हमारा कंटिन्यूइंग Education. कंटिन्यूइंग Education मतलब हो गया हमारा सतत शिक्षा, कंटिन्यूइंग Education. इसके तहत क्या है कि एक अध्यापक अपने सेवा काल के दौरान सेवा में रहते हुए वह विभिन्न प्रकार के courses, distance courses, online courses करे, इससे भी उसके professional development में सहायता मिलती है। जैसे अभी फिर हमारे देश में भारत सरकार के मानव संसाधन विकास मंत्रालय का एक ऐप है स्वयं। उस स्वयं ऐप ऐप पर आप देखिए बहुत सारे ऑनलाइन ऑनलाइन कोर्सेज अवेलेबल हैं अध्यापकों के लिए, छात्रों के लिए। वो कोर्सेज हम घर बैठे कर सकते हैं, वो उन उन डिग्रियों को मान्यता भी है और वो हमारे professional development में बहुत काम आती हैं। जैसे उसमें है teaching of English, teaching of mathematics, इस तरह के बहुत सारे कोर्सेज हैं टीचर्स के लिए। ये कंटिन्यूइंग Education का पार्ट है। फिर हमारा तीसरा है participation in professional organisations. Professional organisations, समझने, समझना है इसको कि हम पूरे विश्व में, पूरी दुनिया में स्थानीय स्तर की, क्षेत्रीय स्तर की, राष्ट्रीय स्तर की और अंतर्राष्ट्रीय स्तर की अध्यापकों की संस्थाएँ मौजूद हैं। अध्यापकों को इन संस्थाओं में भागीदारी सुनिश्चित करनी चाहिए, उसका अंग बनना चाहिए। जैसे एक संस्था है आई ए टी ई, यह है Indian Association of Teacher Educators. फिर एक संस्था है A I P T F, All India Primary Teachers Federation. फिर है I I T A, Indian International Teachers Association. इस तरह की बहुत सारे प्रोफेशनल ऑर्गेनाइजेशंस मौजूद हैं, व्यावसायिक संगठन मौजूद हैं और अध्यापकों को इन संगठनों में भागीदारी करनी चाहिए, इनसे जुड़ना चाहिए, इससे भी उनकी, उनका प्रोफेशनल डेवलपमेंट होता है। चौथा हमारा है promoting action research. Action research, promoting action research. Action research की हिंदी है क्रियात्मक अनुसंधान। तो आप देखिए बीएड में भी आपको एक्शन रिसर्च के बारे में पढ़ाया जाता है, या मैं अभी खुद एनसीईआरटी से online course in on action research in education कर रहा हूँ। इस तरह के एक्शन रिसर्च, एक्शन रिसर्च होता क्या है? तो एक्शन रिसर्च एक ऐसा रिसर्च होता है जो कक्षा कक्ष की वास्तविक परिस्थितियों से जुड़ा होता है, जो वास्तविक समस्याओं से जुड़ा होता है और ये छोटे स्तर पर समस्याओं का समाधान ढूंढता है। तो इस प्रकार के रिसर्च के लिए अध्यापकों को बढ़ावा देना चाहिए ताकि वे अपने विद्यालय में अपने छात्रों पर एक्शन रिसर्च करते रहें और अपने उन अनुसंधानों से वो निरंतर अपना डेवलपमेंट करते रहें। पांचवा हमारा है reading professional literatures. Professional literatures, विभिन्न प्रकार के जर्नल्स, आर्टिकल्स, थीसिस, इन चीज़ों को पढ़ने की आदत डालनी चाहिए। इस तरह की सुविधा विद्यालयों में उपलब्ध कराई जानी चाहिए। एनसीईआरटी की वेबसाइट पर आपको बहुत प्रकार के जर्नल्स मिल जाएंगे अध्यापकों के लिए, एनसीटी के साइट पर भी उपलब्ध उपलब्ध हैं। तो अध्यापकों को इन चीज़ों को पढ़ना चाहिए, इससे उनका, उन्हें व्यावसायिक प्रगति में सहायता मिलती है, नई नई चीज़ों को सीखने का मौका मिलता है। छठा है हमारा engaging in informal dialogue with peers. Informal dialogue with peers, कि अध्यापक अपने कलीग्स के साथ, अपने मित्र के साथ अनौपचारिक बातचीत करें, शिक्षा के मुद्दों पर, बच्चों की समस्या, बच्चों से जुड़ी समस्याओं पर बातचीत करें। इस तरह की आदतों का विकास करने से भी हमारा प्रोफेशनल डेवलपमेंट होता है। लेकिन होता क्या है कि हम लोग बैठकर आराम से राजनीति करते हैं, राजनीति पर चर्चा करते हैं, शिकायत करते हैं, लेकिन कभी हम लोग प्रोफेशनल डेवलपमेंट जैसे बिंदुओं पर, बच्चों की समस्याओं पर, विषय वस्तु पर चर्चा नहीं करते, जबकि ये भी प्रोफेशनल डेवलपमेंट के लिए ज़रूरी है।
अगला हमारा है participation in a network of teachers, network of teachers. NCF 2005 में भी सुझाव दिया गया है कि अध्यापकों का विभिन्न स्तर पर नेटवर्क बनाया जाना चाहिए। प्राइमरी के टीचर्स का मिडिल से कनेक्शन, मिडिल के टीचर का अपर प्राइमरी से, अपर हायर सेकेंडरी के टीचर्स के साथ, हायर सेकेंडरी के टीचर्स का यूनिवर्सिटी के टीचर्स के साथ नेटवर्क डेवलप करना चाहिए, ताकि सभी आपस में जुड़े रहें और एक दूसरे के साथ संवाद करके शिक्षा के क्षेत्र में और बेहतर करें। जबकि अभी हमारे यहाँ क्या है कि प्राइमरी का अध्यापक बिल्कुल अलग है और सेकेंडरी, हायर सेकेंडरी, यूनिवर्सिटी सब अलग-अलग बटे हुए हैं, बस what just like air tight compartment की भांति, जैसे जिनका कोई संपर्क ही नहीं है, जबकि ये एक अंग है, आपस में जुड़े हुए हैं, निरंतर जुड़े हुए हैं। इसलिए अध्यापकों का भी आपस में नेटवर्क डेवलप करना चाहिए, इससे भी professional development का विकास होता है। और अंतिम हमारा है visits to other schools, visits to other schools, कि विभिन्न प्रकार के विद्यालयों, आदर्श विद्यालयों का भ्रमण कर, पर का भ्रमण करना चाहिए, वहाँ के अध्यापकों के साथ, वहाँ के बच्चों के साथ संवाद करना चाहिए, इससे भी professional development का अवसर प्रदान, अ, मिलता है। इस तरह हमारा ये यूनिट 5 का लास्ट टॉपिक, हमारा जो लास्ट सब टॉपिक जो है हमारा वो खत्म होता है। अगले वीडियो में कल अगले टॉपिक पे चर्चा करेंगे। धन्यवाद।